नमस्कार बहुत स्वागत है आपका साल का पहला चंदर गरहन लगने जा रहा है बैसाक पुर्णिमा के दिन बैसाक पुर्णिमा जिसे हम बुद्ध पुर्णिमा भी कहते हैं इस दिन लगने वाला चंदर गरहन उपचाया चंदर गर्ण होगा और ये भारत में दिखाई नहीं देगा चुकि दिखाई नहीं देगा भारत में तो सूतक काल भी माने भारत में नहीं होगा और साथ ही इस दिन महाप्रयोक तुलसी के के जाते हैं बैसाक पुनिमा का हमारे धर्म में बहुत महत्व है इसी दिन भगवान बुद्ध का जन्वी हुआ है और भगवान बुद्ध भगवान स्रीहरी बिश्णु के अवतार माने जाते हैं इस दिन पवित्र नदी सरोवर में नहाने का विधान है वैसे इस दिन लग रहा है चंदरगरन जो एक उपचाया चंदरगरन है हलांकि ये भारत में नहीं दिखाई देगा लेकिन चुकि पूरे बिस्व में हमारे भारती हैं और अपने संसकारों को मानते हैं इसलिए आप कोई अन्य भी देश में हैं जैसे अमेरिका वेगरे में दिखाई दे रहा है ये चंद्रगरान तो आप वहां पर भी ये पालन कर सकते हैं तो देखे पवित्र नदी सरोवर में नहाने का भी धान है ऐसे में आप पवित्र और मुस्किल है तो ऐसे में एक छोटा सा काम करें अपने घर में नहाने के पानी में थोरा सा गंगा जल डालकर नहाएं अगर गंगा जल ना हो तो तुलसी के पत्ते डालकर नहाएं वो भी सेयोंग में आई है क्योंकि इस दिन लग रहा है चंद्रगर्ण और भगवान स्री हरी की किरपा पाने के लिए मालक्षमी की किरपा पाने के लिए इस दिन बिसेश तरह के दान पुन्ने किये जाते हैं और भगवान स्री हरी और चंद्रदेव की पूजा करने से जीवन के सार के फल पंचामरित अर्पित करें और हल्दी से उनको तिलख करें इसके बाद खुथ भी अपने आपको तिलख करें घर के मुक्ष हाजए पर हल्दी और हम उनकी चावल से आपको बनाना है, अगर हल्दी चावल से नहीं बना रहे हैं, तो सिंदूर से भी बना सकते हैं, घर के मुख्य दरवाजे के बाहर बनाना है, फिर आप मा लक्षमी जी की भी पूजा करना है, उन्हें भी आप पुस्प, फल, नेवेद अरपित करें, अब जब आप स्री हरी क जब पूजा कीजिएगा, तो इस दिन जो कसार होता है, जिसको कहते हैं, सुखा भोग, सुखा परशाद, यहनि आटे या सूजी को भून कर बनाया जाता है, आप उसको बना सकते हैं, या फिर धनिये की पंजीरी भी बना सकते हैं, या फिर पंचामरित ही बना लें, कोई कोई एक भोग जरू बनाए, और जो भी भोग अरपित कीजिएगा, उसमें दो तूलसी के पत्ते जरू डालिएगा, अब जब चंद्रोदय हो जाए, उसके बाद उनकी अर्ददे उनको पूजा करें, और भगवान स्री हरी को जो आपने परसाद अरपित किया है, उसको ब चंद्र गरहन हलांकि उपचाया चंद्र गरहन है, लेकिन इसका प्रभाव हर रासियों पर पड़ेगा, और तमाम तरह के यहां पर उनको पालन भी करनी चाहिए, वैसे जिन रासियों के लिए गरहन असूब है, उनको गरहन समापती के बाद जो काली उड़त होती है, उसक बढ़ जाता है, तो तुलसी के पत्ते पांच अस्थानों पर आपको रखने है, कौन कौन से अस्थान पर रखेंगे, यह तो हम जानेंगे ही, साथ ही तुलसी जी की बिसेश पूजा भी की जाती है, आईए जानेंगे बिस्तार से, देखिए चुकि यह गरहन उपचाया च बिल्कुल भी नहीं, देखिए क्या करेंगी आप, एक तो गरहन के वक्त खुले, आकास के नीचे बिल्कुल भी ना जाए, दूसरी बात, आप सर पर हमेशा एक पलूट या दुपट्टा रखें, अपने गोद में पानी वाला नारियल लेकर बैठे रहें, कहा जाता है गर गरहन के दौरान पके वे भोजन में, अगर आप तूलसी के पत्ते डाल दें, तो आप इस भोजन को गरहन कर सकती हैं, दूसरी बात, देखिए गरहन के समय जो गर्वती महिला हैं, खास कर आपके लिए ज़्यादा प्रहिश करना है, क्योंकि आपको ना तो तालचा भी मिट्टी नहीं कोड़नी है, तो इन चीजों का ध्यान रखें, और साम के वक्त पूजा पाट हो रहा है, तो आप तूलसी जी के पास एक दीपक जरू जलाईएगा, लेकिन सुभा में तूलसी की पूजा कैसे करेंगे, पहली यह समझ लेते हैं, देखिए एक लोटा जल ल होंगे, तमाम जो आपकी मननत है वो पूरी होगी, तो गरहन के समय कुछ खास कारें नहीं करना चाहिए, वो यह है कि तेल नहीं लगाना चाहिए, खाना पीना भी नहीं खाना चाहिए, सोना भी नहीं चाहिए, बालों में कंगी नहीं करना चाहिए, कपड़े भी नहीं इसकंद पुरान कहता है कि गरहन के समय दूसरे का अन नहीं खाना चाहिए नहीं तो इसके परिणाम आपको बारव बरसों के एकत्र किये वे पुर्ने आपके नस्ठ हो जाते हैं तो गरहन के दोरान इन बातों का ध्यान रखें और गरहन तो देखने की गलती घरवती मेलाएं बहुनकर भी ना करें तो पाँच अस्थानों पर तूलसी के पते रखे जाते हैं पहला अस्थान है आपका खाना आपके घर में जो खाना आपने बनायाए है ष्टोर किया हुआ फ्रीजमें की खा का अन है जरूर डाल दे तूसरा अस्थान है नहाने का पानी आप चाहें तो आप टंकी में भी डाल सकते हैं तूलसी का पत्ता किसी कपड़े में हरे रंग के कपड़े में बांद कर कोई धागा के सहारे आप उसको डुबो दें और इसी पानी से स्नान करें और तीसरा है आपके घर में दूद, दही, मिठाई, पनीर बहुत साई चीजें होती हैं घर एक चीज में एक एक पत्ता तूलसी का डाल दें इससे गरहन के समय होने वाले नकात्मक प्रफाओं से आपका भोजन सुरब चित रहेगा इसके साथ ही आपको तूलसी का पत्ता नहाने के पानी में पीने का पानी में खाना में मिठाई में और साथ ही साथ पीने के पानी मे तो इस तरह से आप तुलसी का पत्ता का प्रयोग करके विसेस लाप राप्त कर सकते हैं गरहन के वक्त यह बहुत जरूरी है अब आते हैं थोड़ा और आगे चुकि इस बार का गरहन उपच्छाया चैंदर गरहन है और इसका प्रभाव बैक्ति विसेस रासियों पर पढ़े उपर गरहन का दुस्ट प्रभाव कम पढ़ रहा है और आपको परिशानी कोई दिकत नहीं है लेकिन बांकी की जो रासियां है इनको गरहन का थोरस निगेटिव प्रभाव है तो ऐसे में अगले 15 दिन तक इसका प्रभाव रहेगा बचने के लिए गरहन समाप्त होने के ब कमेंट करें हर हर महादेव धन्यवाद